ये रेसिपी मुझे मेरे एक साउथ इंडियन फ्रेंड ने सिखाई है और आज वो बहुत दिन बाद मेरे घर पर आई थी। तो वो जैसे ही घर में आई तो मैंने उसका स्वागत यही रेसिपी से किया। तो वो इतनी खुश हो गई थी कि उसने और एक रेसिपी मुझे सिखा दी। तो मैंने भी सोचा क्यों ना ये इतनी ऑथेंटिक रेसिपी है तो आपके साथ शेयर करना तो बनता है। इसे बनाने के लिए मैंने मूंगफली ली थी और उसे ड्राई रोस्ट कर लिया था। ठंडा होने के बाद मैंने मूंगफली के जितने छिलके उतर सकते हैं उतने उतार लिए थे। फिर हम यहाँ पर ले रहे हैं केले। तो दो केलों का हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो केलों को मैंने ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया। हमें यहाँ पर पके हुए केले ही लेने हैं, थोड़े कच्चे या फिर खट्टे केले इस रेसिपी में अच्छे नहीं लगेंगे। तो केलों को मैंने इस तरह से स्लाइस कर लिया था। अब मैंने एक बाउल में इन केलों को डाल दिया और इसमें कुछ चार चम्मच के आसपास मैंने डाली है शक्कर। आप यहाँ पर शक्कर की जगह पर गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो केलों के साथ यहाँ पर मैंने शक्कर को अच्छे से मिक्स कर लिया था और चम्मच की मदद से इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर रही हूँ। तो हमें बेसिकली केलों को मैश करना है, लेकिन थोड़े-थोड़े दरदरे पीसेस इसमें रहने चाहिए। अब ये केलों का मिश्रण हम एक साइड रखेंगे। अब एक पैन गरम करके इसमें मैंने थोड़ा सा घी डाला है, करीब एक चम्मच के आसपास। और अब हम इसमें डालेंगे ये पतले वाले पोहे, जिसका हम चिवड़ा बनाते हैं। तो मीडियम फ्लेम पे हम इन पोहों को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो, तो घी के साथ हम जब पोहों को भूनते हैं तब इसकी एक बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो इसे तब तक भूनना है जब तक ये थोड़े से करारे ना हो जाए। तो इसका कलर भी थोड़ा सा हल्का चेंज हो जाएगा। अब मैंने पोहे इसमें से निकाल लिए और पैन में हल्का सा और घी लेकर इसमें मैं पीनट्स डाल रही हूँ, जो हमने पहले छील के रखे थे। हमने मूंगफली को पहले ही रोस्ट किया हुआ है, तो ज़्यादा यहाँ पर हमें इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है। बस हल्का सा इसमें कलर चढ़ जाए तो हम अपनी फ्लेम बंद कर देंगे। तो देखो ये घी के साथ अच्छे से भून रही है। अब एक पतीले में मैंने आधा लीटर के आसपास दूध गर्म होने के लिए रख दिया। तो दूध को हमें अच्छे से पका लेना है, इसे थोड़ा सा हम रिड्यूस भी कर सकते हैं। तो दूध में जब 10 से 15 उबाल आ जाए तो हम हमारी फ्लेम बंद कर देंगे। देखो दूध हमारा यहाँ पर अच्छे से उबल चुका है। यहाँ तक तो मेरी रेसिपी की प्रिपरेशन हो गई है, बस अब हमें अरेंजमेंट करनी है। तो एक मैंने ग्लास लिया है कांच का, उसमें हम डालेंगे ये केले वाला मिश्रण जो मैंने शक्कर के साथ मिक्स करके बनाया है। इसके मैंने 3 से 4 चम्मच ग्लास में डाले हैं। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे जो हमने पोहे भून के रखे हैं। केलों के ऊपर हम पोहे की एक लेयर लगा लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे रोस्ट किए हुए पीनट्स। ये बहुत ही क्रंची लगते हैं। मूंगफली डालने के बाद हम इसमें डालेंगे गर्म किया हुआ हमारा दूध। आप दूध को ठंडा भी यूज कर सकते हैं या फिर गर्म भी यूज कर सकते हैं। थोड़ा दूध डालने के बाद हम फिर से इसमें अब केलों का लेयर लगाएंगे। तो केले के मिश्रण के मैंने 2-3 चम्मच फिर से डाल दी। फिर से थोड़े से डालेंगे हम पोहे जो भून के रखे हैं।
और थोड़े से पीनट्स। ये स्टेप हमें दो तीन बार करना है। तो ये सारी चीज़ें इसमें डालने के बाद हम अपने ज़रूरत के हिसाब से ऊपर से दूध ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें मलाई भी डाल सकते हो। तो ये अब हमारा एक बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट बनकर तैयार हो जाता है। मेरी फ्रेंड बता रही थी जब भी किसी को कमज़ोरी महसूस होती है या फिर एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है तो ये ड्रिंक वहाँ पर बना के दिया जाता है। तो इसमें बहुत सारा protein और calcium होने की वजह से हमें तुरंत एनर्जी मिल जाती है। अगर आपको ये डिश का नाम पता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना।